हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस कि Samsung Galaxy M13 फोन में आप लोग कॉल रिकोडिंग कैसे कर सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy M13 5G फोन है और इस फोन में आपको आपको आटो कोल रिकोडिंग करना है अगर आप लोग चाते हो कि आपके फोन में जब भी किसी का कॉल आए तो जो वो कॉल है गाईस आटोमेटिकली रिकोड हो जाए तो कैसे आप लोग जो इस अल रिकोडिंग को कर सकते हो गएस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं Auto call recording करने के लिए आपको सबसे पहले जो अपने इस phone के application को open कर लेना है जिससे आप लोग call करते हो Open करने के बाद यहाँ पर आपको एक three dot का option मिलेगा तो इस three dot के option पे click करेंगे Click करने के बाद settings का option आएगा settings पे click करेंगे क्लिक करती रेकोर्ट कॉल्स का एक option आएगा तो इस रेकोर्ट कॉल्स के option पे क्लिक कर दीजी क्लिक करती या पर एक option आगा ओटो रिकोर्ट कॉल्स का तो इस option को आपको on कर देना on करती आपके phone में जो है call recording होने लग जाएंगे उसके बाद auto call recording पे click करेंगे तो यहाँ पर आपको options मिलेंगे जैसी कि all calls सारा ही number पे record करने तो all calls पे रख सकते हो call with unsaved number जो भी number save नहीं होगा सिर्फ उसी number पे आपके phone में call recording recording होगा तो इस पे भी आप लोग set कर सकते हो उसके बाद call specific number का option इस पे click करेंगे तो यहाँ पर आप लोग जो है number को add करेंगे जो भी number पर आपको जो है ऑटो मिलिक रिकोड करना है तो जो लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पासा ना हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते कर लेक नेट्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई